हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले डिज़ाइनर सा blouse जिसे हम एज अ टॉप भी वियर कर सकते हैं एंड एज अ blouse भी वियर कर सकते हैं। इसे आप शरारा के साथ भी पेयर कर सकते हैं, जीन्स के साथ भी पेयर्स कर सकते हैं और आप इसे साड़ी के साथ भी पेयर्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिंपली साड़ी का फैब्रिक लिया हुआ है जो हमारी साड़ी में से निकलता है blouse, वो लिया हुआ है एंड उसके लिए यहाँ पर मैंने लाइनिंग लिया है। लाइनिंग हमने लिया है 18 सेंटीमीटर और ये लिया है मैंने 1 मीटर करीब, ठीक है। आप जितनी गैदरिंग जाना चाहे, अगर आप स्लीव्स बनाते हैं तो आपको उसके लिए 1.25 मीटर फैब्रिक चाहिए होगा, ठीक है। यहाँ पर हम विदाउट स्लीव्स बना रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पर 1 मीटर फैब्रिक लिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम हमारी लाइनिंग फैब्रिक पर कटिंग कर लेंगे, ठीक है। लाइनिंग फैब्रिक पर कटिंग करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग हम हमारा blouse बनाएंगे। ये blouse बना रहे हैं हम 32 चेस्ट के अकॉर्डिंग, सो उसी के अकॉर्डिंग आप आपका मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लाइनिंग पर मार्किंग कर लेंगे, ठीक है। हम सबसे पहले क्या करना है, लाइनिंग फैब्रिक को डबल फोल्ड में ले लिया। ये हमारा बंद भाग है और ये वाला ओपन साइड है, ठीक है। ये हमारा बंद साइड है और वो ओपन साइड है। तो हम यहाँ पर बंद साइड की साइड मार्किंग कर रहे हैं, ठीक है। लेंथ हम रखेंगे 25 इंचेस, तो यहाँ पर हम ऊपर का साइड कम लेंगे, ठीक है। सो ऊपर की साइड हम यहाँ पर ले रहे हैं 14 इंचेस। रेडी लेंथ हमें चाहिए 25 इंचेस, तो हम यहाँ पर 14 इंचेस ले रहे हैं। 14 इंचेस पर हम यहाँ पर मार्क लगाते थे सिंपली। Then इसके बाद यहाँ से हम ले लेंगे 6 इंचेस में यहाँ पर आप शोल्डर के मार्किंग कर रहे हो, ठीक है। 6 इंचेस मैंने शोल्डर लिए हैं। Then इसके बाद यहाँ पर आर्म होल भी हम ले रहे हैं 6 इंचेस, ठीक है। अगर आप blouse 32 चेस्ट से कम का बना रहे हैं तो आप यहाँ पर 5.5 इंचेस लीजिए। यहाँ पर हमारे आर्म होल हमने 6 इंचेस लिए जस्ट because हमारा चेस्ट मेजरमेंट 32 है। अब यहाँ पर जितना भी हमारा चेस्ट मेजरमेंट होगा उसका 4 पार्ट ले लेंगे। तो हमारा चेस्ट मेजरमेंट 32 है तो उसका 4th part होगा यहाँ पर 8 इंचेस एंड then उसके बाद यहाँ पर 2 इंचेस इसमें हम लूजिंग रखेंगे, ठीक है। तो हम ये मैंने 10 इंचेस पर मार्क लगा लिया है। Then इस मार्क को हम यहाँ से स्ट्रेटली मिला लेंगे। ये रहेगा हमारा फ्रंट पार्ट, ठीक है। एंड then यहाँ पर हम इसमें 1 इंच की गोलाई दे देंगे, राउंड दे देंगे आर्म होल में। सिंपली 1 इंच का राउंड में आर्म होल में गोलाई दे रहे हैं। उसके बाद यहाँ से जो हमारा साइड है यहाँ से हम 3.5 इंच पर एक मार्क लगा रहे हैं, ठीक है। और एक मार्क लगा रहे हैं हम 4.5 इंचेस पर। 2 मार्क लगाए मैंने और यहाँ से ले लेंगे हम 3.5 इंचेस और इस मार्क के सेंटर में से हम यहाँ पर 4 इंचेस पर एक मार्क ले लेंगे और यहाँ से ले लेंगे हम 3.5 इंचेस, ठीक है।
और इस मार्क को हम दोनों मार्क को यहाँ तक पहले मिला लेंगे और उसके बाद इस मार्क को हम यहाँ तक मिला लेंगे। ये हो जाएगा हमारा प्रिंसेस कट, ठीक है। यहाँ से इसे मिला लेंगे और फ्रंट नेक रख रहे हैं हम यहाँ पर 6 इंचेस का, ठीक है। और यहाँ से भी हम ले रहे हैं नेक की गोलाई ले रहे हैं हम 3 इंचेस और यहाँ से ले लेंगे हम राउंड शेप दे देंगे। इसमें बिल्कुल राउंड यू शेप दे रही हूँ मैं यहाँ पर सिंपली, ठीक है। ये हो गया हमारा फ्रंट पार्ट हो गया है। अब इसे हम पहले कट कर लेते हैं। ये वाला मार्क हम यहाँ से कट कर लेंगे, ठीक है। ये हम फ्रंट पार्ट कट कर लेते हैं, इसी के अकॉर्डिंग हमारा बैक पार्ट भी रहेगा, ठीक है। पार्ट में हम सेम मेजरमेंट रखेंगे। यहाँ से हम बैक पार्ट को निकाल लेते हैं, ठीक है। तो बैक पार्ट में हम यहाँ सेम मेजरमेंट रख रहे हैं 6 इंचेस में यहाँ पर शोल्डर की ले रही हूँ मार्किंग, 3 इंचेस यहाँ पर नेक की डीप ले रहे हैं। उसके बाद यहाँ से हम ले रहे हैं 14 इंचेस सेम ले रहे हैं। जितना भी हमारा फ्रंट मेजरमेंट था सेम वही मेजरमेंट हम बैक पार्ट में भी रख रहे हैं, ठीक है। 14 इंचेस ले रहे हैं यहाँ से। उसके बाद बैक पार्ट के मैं नेक की डीप यहाँ रख रही हूँ, पहले तो 3 इंचेस रख रहे हैं यहाँ पर सिंपली। उसके बाद यहाँ पर 7 इंचेस पर मार्क लगा रही हूँ, दो नेक रख रहे हैं, इसे सिंपली यहाँ से राउंड दे देंगे सबसे पहले और उसके बाद यहाँ से इसे इस टाइप से राउंड दे देंगे, ठीक है, इस टाइप से। Then यहाँ से हम 6 इंचेस आर्म होल ले लेंगे। उसके बाद जितना भी हमारा हमने फ्रंट में चेस्ट मेजरमेंट के अकॉर्डिंग लिया था उतना ही हम बैक में भी ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर इसे मिला देंगे सिंपली और इस टाइप से इसमें राउंड दे देंगे, ठीक है। हम बैक में आर्म होल में गोलाई कम देते हैं और फ्रंट में ज्यादा देते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे आर्म होल बैक में कम होते हैं और फ्रंट में ज्यादा होते हैं। अब यहाँ पर इसे स्ट्रेटली मिला देंगे, जितनी हमें 14 लेंथ लेना है इतने ही हम मिला देना है इसे, ठीक है। अब यहाँ पर इसे सिंपली कट कर लेंगे, ठीक है। आप चाहे तो इस नेक को डीप भी रख सकते हैं, यहाँ तक भी रख सकते हैं। मैं यहाँ पर एज टॉप भी वियर करेंगे, सो इसलिए इसका नेक कम रख रहे हैं, ठीक है। अगर आप इस blouse वियर करना चाहते हैं तो आप इसकी नेक की विड्थ, यहाँ पर हमने नेक की विड्थ ली है 8.5 इंचेस, आप इसे 10 इंचेस तक ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक भी ले सकते हैं। सो अब इसे हम यहाँ से कट कर लेते हैं, इस वाले मार्क को भी कट कर लेंगे हम, ठीक है। और यहाँ से फ्रंट और बैक पार्ट को कट कर लेते हैं। अगर आप स्लीव्स की कटिंग करना चाहते हैं तो आप इसमें से स्लीव्स भी कट कर लीजिए, ठीक है। सो हम यहाँ पर विदाउट स्लीव्स बना रहे हैं, सो इसे कट कर लेंगे, ठीक है। अब इसे हम मार्क को कट कर लेते हैं और इसी के अकॉर्डिंग हम सबसे पहले हमारा मेन पार्ट भी कट कर लेंगे, ठीक है।
हमने हमारे फ्रंट पार्ट को कट कर लिया और बैक पार्ट को भी इस टाइप से कट कर लिया है। Then हमने लाइनिंग के अकॉर्डिंग हमारा मेन पार्ट भी कट कर लिया है, मेन फैब्रिक था उससे भी हमने कट कर लिया है, ठीक है। सो अब हमें क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको हम लाइनिंग से रॉन्ग साइड से स्टिच कर देना है, ठीक है। ये इस टाइप से हम ले लेंगे इसे और सिंपली यहाँ पर नेक में से हम इसमें स्टिचिंग दे देंगे और यहाँ से आर्म होल में भी इसमें स्टिचिंग दे देना है, ठीक है। एंड then इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर इन मेन ये जो हमारा नीचे वाला साइड है इसमें भी हमें यहाँ पर सिंपली इसे यहाँ अटैच कर देना है, ठीक है। ये इस टाइप से इस फैब्रिक को यहाँ पर स्टिच कर देंगे हम, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है। ये इस टाइप से इसमें फ्रंट पार्ट को स्टिच कर देंगे। यहाँ पर जो हमने प्रिंसेस कट का पैटर्न कट किया हुआ है इसे यहाँ पर अटैच कर देंगे। सबसे पहले इसे स्टिच कर लेते हैं और यहाँ से स्टिच कर लेते हैं और यहाँ इन दोनों पार्ट्स को स्टिच कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो हमारा पार्ट रहेगा उसे हम ज्वाइन करेंगे। पहले हम यहाँ से स्टिचिंग दे देते हैं, यहाँ से स्टिचिंग दे देते हैं और नेक में स्टिचिंग दे देते हैं इधर के, इधर के साइड, और यहाँ से लाइनिंग फैब्रिक को मेन फैब्रिक से स्टिच कर देना है, ठीक है। ये भी हमें यहाँ पर अटैच कर लेना है, ठीक है, आर्म होल को लाइनिंग फैब्रिक से और यहाँ पर नेक को भी हम यहाँ से स्टिच कर लेना है, ठीक है।
पार्ट में इस टाइप से स्टिचिंग लगा लिए। Then हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से कट कर देना है। सबसे पहले तो हमने यहाँ से जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम यहाँ से कट करने के बाद यहाँ पर जो हमने स्टिचिंग लगाई है इसमें हम छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ राउंड शेप रहता है तो वो इजीली पलट जाएगा, ठीक है। नेक में भी हमें यही करना है, जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक रहेगा उसे हम यहाँ से कट कर देंगे सबसे पहले तो, और उसके बाद यहाँ छोटे छोटे से कट्स लगा के इसे सीधी साइड से पलट लेना है, ठीक है। सीधी साइड से हम इसे पलट लेंगे और सेम यही प्रोसीजर जो हमारा फ्रंट पार्ट है इसमें भी हमें यही करना है, ठीक है। ये हमने हमारी फ्रंट पार्ट में भी इस टाइप से स्टिचिंग दे दी है, सिर्फ हमने यहाँ पर आर्म होल में और नेक में स्टिचिंग दी है, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से। सो हमें यहाँ से इस टाइप से इसे कट कर लेना है। सिंपली छोटे छोटे से कट्स लगा रहे हैं और यहाँ आर्म होल में भी। उसके बाद इसे फिनिशिंग से बाहर की साइड से पलट लेना है। सीधी साइड से इसे पलट लिया है। Then अब हमें यहाँ पर नेक में और आर्म होल में सिलाई लगानी है। सो उसके पहले हम यहाँ पर इसे ज्वाइन कर लेंगे। जो यहाँ हमारा पार्ट है यहाँ पर मैंने आर्म होल में इसे स्टिच किया है। सो सिंपली इसे इस टाइप से यहाँ से सिंपली पलट देना है और इसे इस टाइप से दोनों साइड वाले पार्ट्स और इसे यहाँ से इस टाइप से स्टिच कर लेना है, ठीक है। यहाँ से इसे सिलाई लगा लेनी है रॉन्ग साइड से और दोनों पार्ट्स को जो हमारे ये वाले पार्ट है प्रिंसेस कट वाले, इन्हें हम यहाँ पर स्टिच कर लेना है।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे इस टाइप से स्टिच कर लिया है, यहाँ पर सिलाई भी लगा दी है और हमने यहाँ पर दोनों प्रिंसेस कट वाले पार्ट्स को ज्वाइन भी कर लिया है। अब हमें यहाँ पर बैक पार्ट में भी हमने यही प्रोसेस की है। अब हमें यहाँ पर शोल्डर्स को ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। शोल्डर्स को दोनों साइड से ज्वाइन कर लेंगे। शोल्डर्स को ज्वाइन करने के बाद पहले नहीं, शोल्डर्स को पहले ज्वाइंट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर सीधी साइड से सिलाई लगा देना है, क्योंकि हम इसमें घूम सिलाई रखेंगे, ठीक है। बाहर से सिलाई, अंदर से फिटिंग नहीं देंगे। अब सिलाई देने के बाद इसमें यहाँ पर किनारी पर सिलाई लगा देना है, फिटिंग की सिलाई नहीं लगा रही, बिल्कुल किनारी पर हमें यहाँ पर सिलाई लगा देना है अंदर की साइड से, ठीक है। हमने पहले बाहर की साइड से सिलाई लगाई जो सीधा साइड था, अब अंदर की साइड से सिलाई लगा लेंगे। और इसे यहाँ पर अब हम हमारी प्लेट्स बना लेंगे। जो नीचे का पैटर्न रहेगा, जो बचा हुआ फैब्रिक है उसे सीधा कर हमारा फैब्रिक कट कर लेंगे, ठीक है।
और इसमें से हम
तो सबसे पहले हम इसकी लेंथ मेजर कर लेते हैं। यहाँ पर इसकी लेंथ आप देख सकते हैं 14 इंचेस आ रही है और हमें रेडी लेंथ चाहिए 25 इंचेस। तो हम यहाँ पर इसमें से 14 इंचेस माइनस कर देंगे 25 इंचेस में, तो हम यहाँ पर 11 इंचेस की फैब्रिक की पट्टी कट कर लेंगे, ठीक है। मैं यहाँ 11 इंचेस की पट्टी कट कर रही हूँ, लॉन्ग पट्टी कट कर रही हूँ। आप फैब्रिक को ध्यान रखिएगा, आपकी फैब्रिक में ज़्यादा जॉइंट नहीं, एक या दो जॉइंट हो तो नॉर्मली चलेगा, बट आप इस टाइप से फैब्रिक को कट कीजिए कि वो सीधा सीधा पट्टी हो, ठीक है, उसमें ज़्यादा जॉइंट नहीं रहे, ठीक है। सो इस टाइप से मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सीधा सीधा फैब्रिक लिया हुआ है और यहाँ पर मैंने दो पट्टी कट कर ली, बराबरी से मैंने दो पट्टी कट कर ली 11 इंचेस की, ठीक है। अब इसमें हम सिंपली प्लेट्स लगा देना है, ठीक है, लगा देंगे।
सिंपली प्लेट्स
प्लेट्स हम यहाँ पर छोटी छोटी वाली नहीं लगाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम इसे सिंपली फोल्ड कर लीजिए आप, या फिर आप पिको भी करवा सकते हैं, आप जैसा इस चॉइस के आप क्या करना चाहते हैं, आप पिको भी करवा सकते हैं और आप बारीक सिलाई भी लगा सकते हैं, ठीक है। सिंपली फोल्ड करके अगेन फोल्ड कर देंगे, ठीक है। कुछ इस टाइप से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है, आप देख सकते हैं। ये इस टाइप से मैंने सिंपली सिलाई लगाई है, मैंने यहाँ पर इसमें पिको नहीं किया, ये सिंपली आप देख सकते हैं बारीक सिलाई लगाई है। एक बार फोल्ड करके अगेन फोल्ड कर दिया ताकि उसके धागे नहीं निकले। अब यहाँ पर इसे सबसे पहले दोनों पट्टी को ज्वाइन कर लेंगे। मैंने यहाँ पर सिर्फ दो पट्टी ली है। अब यहाँ पर इसे सिंपली ज्वाइंट करने के बाद एक एक इंचेस की प्लेट्स लगाएंगे। बारीक प्लेट्स नहीं लगानी है, जितनी बड़ी प्लेट होगी उतना अच्छा लुक आएगा, ठीक है। सो यहाँ पर मैं एक एक इंचेस की एक एक प्लेट लगा रही हूँ, ठीक है। और प्लेट हमें इतनी लगानी है, पहले हम विड्थ का मेजरमेंट कर लेंगे, कमर का मेजरमेंट कर लेंगे कि हमारी कमर कितनी आ रही है, उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर प्लेट लगाना है, ठीक है। सो यहाँ पर हम कमर का मेजरमेंट कर लेते हैं कि कितनी हमारी कमर की गोलाई आ रही है। हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है इसीलिए ताकि हमारी कमर की गोलाई ज़्यादा ना रहे और वो फिटिंग में ज़्यादा फैब्रिक नहीं जाए, ठीक है। सो इसलिए हमने यहाँ पर पहले एक सिलाई लगा दी अंदर की साइड से, ठीक है। सो यहाँ पर हमें क्या करना है, अब इसकी गोलाई मेजर कर लेंगे, एक साइड की गोलाई मेजर कर लेंगे तो यहाँ आ रहा है 17 इंचेस, मतलब हमारे दोनों साइड की होगा 34 इंचेस रहेगा, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पर 34 इंचेस रेडी चाहिएगा प्लेट बनने के बाद, ठीक है, 34 इंचेस चाहिए। और अब इस फैब्रिक को मेजर कर लेते हैं ये कितना है, तो ये तो 34 इंचेस से काफ़ी बड़ा है, लगभग डबल है, उससे भी ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी इंच टेप खत्म हो गई बट फैब्रिक खत्म नहीं हुआ, मतलब लगभग ये 2 से 2.5 मीटर मैंने पट्टी बना ली है, ठीक है। ये मतलब हमने फैब्रिक लिया है 100 इंचेस फैब्रिक लिया हुआ है, ठीक है। इसमें बहुत अच्छे से गैदरिंग आ जाएगी। अगर आप कम गैदरिंग देना चाहते हैं तो आप इसमें कम गैदरिंग के लिए कम फैब्रिक भी ले सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सिंपली इसे गैदरिंग दे दी है ये इस टाइप से। अब इसे यहाँ पर सिंपली अटैच कर लेना है। आप इसे पहले पिन भी कर सकते हैं, पिन करके सिक्योर कर लीजिए और उसके बाद अटैच कर लीजिए सिंपली, ठीक है। यहाँ पर इसे अटैच कर लेना है एंड then attach हमें जहाँ हमारी फिटिंग वाली जगह से स्टिच करना हो, ठीक है, यहाँ पर फिटिंग वाली जगह से हमें स्टिच कर लेना है और उसके बाद दोनों को स्टिच कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने अंदर की साइड सिलाई दे दी है, तो हम यहाँ पर 2 इंच लूजिंग रखी थी, तो अब यहाँ पर 1 इंच पे हम फिटिंग दे देंगे, ठीक है। कमर की गोलाई के अकॉर्डिंग और चेस्ट की गोलाई के अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें फिटिंग दे देना है। दोनों साइड हमें बराबरी से फिटिंग दे देना है, जितनी भी हमारी बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग फिटिंग रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम फिटिंग दे देंगे इसमें, ठीक है। एंड then fitting देने के बाद इसका लुक फाइनली कुछ इस टाइप से आ रहा है। गाइस आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि बहुत ही प्यारा लगेगा पहनने पर। आप देख सकते हैं इससे वियर करने पर बहुत ही ब्यूटीफुल सा लुक आएगा एक अप। एंड then उसके बाद हम यहाँ पर इसमें बैक साइड में आप तो या चाहे तो लूप भी लगा सकते हैं, बटन भी लगा सकते हैं या नाकी बनाकर बटन भी लगा सकते हैं, हुकाई भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर डोरी बना रही हूँ जो हमारा आर्महोल और नेक का फैब्रिक बचा था उसमें से, ठीक है। अब यहाँ पर इस टाइप से हमने इसमें गैदरिंग दे ली और मैंने बहुत सारी गैदरिंग दी है, सो इसका लुक कुछ इस टाइप से आ रहा है। आप कम गैदरिंग भी दे सकते हैं एज अ विश, ठीक है। सो यहाँ पर इसका बैक साइड का लुक कुछ इस टाइप से आ रहा है। मैंने यहाँ पर टसल्स बना के लगा दिए, डबल टसल्स बनाई है, ठीक है। सो ये इस टाइप से इसका बैक का लुक आ रहा है और इसे वियर करने पर कुछ इस टाइप से इसका लुक आ रहा है। आप देख सकते हैं मैंने एज ए टॉप भी वियर किया और एज ए blouse भी वियर करा है और इसका लुक कुछ इस टाइप से आ रहा है। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट में मुझे जरूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा और आप इसे जरूर ट्राई करना। Thank you guys, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।